हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, ठीक होंगे, आपकी पढ़ाई भी सुचारू रूप से चल रही होगी। प्यारे बच्चों, CUET 2024 की तैयारी यदि हम लोग अभी से करते हैं तो हमारी तैयारी बहुत अच्छी होगी और हमें 100% प्राप्त हो जाएंगे प्रत्येक सब्जेक्ट में। अब प्रत्येक सब्जेक्ट में आपको 100% प्राप्त करना है प्यारे बच्चों, तो उसके लिए मैंने एक कोड बताया था आप लोगों को Y551, एक सामान्य एक जनरल कोड है जो आप लोग किसी भी डोमेन सब्जेक्ट के साथ लगाएंगे, जिससे आप लोगों को मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। लेकिन मैं बार बार कहता हूं आप लोगों को केवल महापैक में से जुड़ना है, क्योंकि महापैक जो होगा वह आपका एग्जाम तक होगा, जब तक CUET 2024 का एग्जाम नहीं होता है। और यह मुहिम जो हम लोग चला रहे हैं ये CUET 2024 के लिए चला रहे हैं, क्योंकि 12th की तैयारी के साथ साथ, क्लास 12th की तैयारी के साथ साथ आपकी CUET 2024 की तैयारी भी धुआंधार तरीके से हो। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ महापैक जुड़ो और इस कोड का प्रयोग जैसे आप लोग करते हो किसी भी डोमेन सब्जेक्ट के साथ कर सकते हो, मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त होगा 101%, क्योंकि एक जनरल कोड है ये, ठीक है। तो चाहे साइंस हो, चाहे आर्ट्स हो, चाहे आपका मैथ्स हो, चाहे आपका ह्यूमैनिटीज हो, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो आपका, चाहे लैंग्वेज जीटी हो आपका, कहीं पर भी आप लोग कोड यूज कर सकते हैं और मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, हिंदी लैंग्वेज के अंतर्गत आज हमारा जो टॉपिक होगा वह होगा सर्वनाम। इसका मतलब हम लोगों ने संज्ञा कंप्लीट हो चुकी है हमारी। तो प्यारे बच्चों, सर्वनाम की हम लोग चर्चा करते हैं कि सर्वनाम होता क्या है। आपसे पहली बात तो यही पूछेगा कि सर्वनाम जो शब्द है वह कितने शब्दों के योग से बना है। तो सर्वनाम बेटा जो होता है वह दो शब्दों के योग से बना है। कितने शब्दों के योग से? दो शब्दों के योग से। सर्व का अर्थ होता है सभी और नाम नाम होता है। यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि सर्वनाम का जो शाब्दिक अर्थ हो गया, सर्वनाम का आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए सर्वनाम का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, तो शाब्दिक अर्थ क्या हो गया? सभी का नाम। क्या होता है? सभी का नाम, ठीक है। अब हम लोग बात करें कि इसकी परिभाषा क्या होती है, तो सर्वनाम तो पता चल गया होगा, दो शब्दों के योग से बना है, सर्वधन नाम, सभी का नाम हो गया शाब्दिक अर्थ। अब परिभाषा की हम लोग बात करें तो ध्यान रखना परिभाषा क्या होती है इसकी, तो संज्ञा के स्थान पर, ध्यान रखना बहुत अच्छी परिभाषा है, बहुत बार एग्जाम पूछा भी गया है कि संज्ञा के स्थान पर, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को क्या कहा जाता है? शब्दों को सर्वनाम कहा जाता है, सर्वनाम कहा जाता है। जैसे देखो संज्ञा के स्थान पर, देखो यहाँ पे मैं कुछ उदाहरण लिख रहा हूं आपके सामने। जैसे मैंने लिखा यहाँ पे कि राजेंद्र पढ़ा रहा है। अब यहां तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि राजेंद्र यहाँ पे क्या है, अभी संज्ञा है, सीधी सी बात है। अब मैंने कहा कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को, अब इस संज्ञा के स्थान पर मैं यहां लिख दूं मैं पढ़ा रहा हूं, ठीक है, अब यहां मैं जो हो गया वह क्या हो गया बेटा? सर्वनाम हो गया। मैं ऐसे कहूं तुम पढ़ रहे हो, तो तुम क्या हो गया? एक सर्वनाम हो गया। ठीक है, अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, परिभाषा तो होगी कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहा जाता है, समझा भी दिया मैंने आप लोगों को। अब आप लोगों से एक सवाल मैं पूछता हूं, क्वेश्चन है मेरा एक आप लोगों से, आप लोगों को आंसर बताना है मुझे कि किसी भी वाक्य में, किसी भी वाक्य में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग क्यों किया जाता है, क्यों किया जाता है? बता सकते हैं आप लोग मुझे क्यों किया जाता है? किसी भी वाक्य में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग क्यों किया जाता है, बताइए। जैसे उदाहरण के लिए मैं बात करूं, जैसे मैंने यहाँ कहा, पहले तो इसका आंसर बताइए मुझे, उसके बाद मैं उदाहरण की चर्चा करता हूँ। क्या होगा उत्तर, क्या होगा? पुनरावर्ती से बचने के लिए, या हम कह सकते हैं कि किसी भी वाक्य में, किसी भी वाक्य में संज्ञा शब्द की पुनरावृत्ति न हो, पुनरावृत्ति न हो। यानी कि हम लोग ये भी कह सकते हैं पुनरावर्ती दोष को दूर करने के लिए। दूसरा आंसर हम ये भी कह सकते हैं कि पुनरावर्ती दोष को दूर करने के लिए, पुनरावर्ती दोष को दूर करने के लिए, दूर करने के लिए। कैसे गुरुजी? अब समझ में आएगा जब मैं उदाहरण समझाऊंगा। तो आप लोगों से पूछ लिया जाए किसी वाक्य में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग क्यों किया जाता है, तो आपको एक ही आंसर देना है, पुनरावर्ती से बचने के लिए, अर्थात कोई भी संज्ञा शब्द किसी वाक्य में बार बार न आए, उसकी पुनरावृत्ति न हो। जैसे मैंने कहा, उदाहरण देखो, सीमा ने नीना से कहा कि आज सीमा का जन्मदिन है, सीमा का जन्मदिन है। अब देखो ध्यान से, क्लास में बैठी थी सीमा और नीना दोनों, और सीमा ने कहा नीना से, सीमा वैसे नीना को बुलाना नहीं चाहती थी कि अब मेरे बर्थडे में नीना आए, लेकिन फिर भी उसने फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए सीमा को कहा कि सीमा आज सीमा का जन्मदिन है, ओ सॉरी नीना आज सीमा का जन्मदिन है। अब नीना भी उसे जब इतना वो भाव नहीं देती तो नीना भी भाव नहीं देती। नीना कहा ठीक है ठीक है। अब जैसे ही नीना कमरे पे पहुंची स्कूल के बाद में या कॉलेज के बाद में, तो जैसे आटा हाथ में लिया तो उसे याद आया, अरे कौन बनाया खाना, अरे सीमा ने कहा था जन्मदिन है, पर किसका जन्मदिन है, किसका जन्मदिन बताया था। तो ये वाक्य क्या है, अशुद्ध है। तो ये वाक्य शुद्ध कैसे होगा, शुद्ध कैसे होगा कि सीमा ने नीना से कहा कि आज मेरा जन्मदिन है। यानी कहने का तात्पर्य क्या है प्यारे बच्चों यहाँ पर कि सीमा का की जगह क्या आ जाएगा, मेरा आएगा, तब वो समझ में आएगा कि हाँ आज मेरा जन्मदिन है। तो कोई भी संज्ञा शब्द बार बार ना आए या पुनरावर्ती दोष से बचने के लिए सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है। तो किसी वाक्य में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग क्यों किया जाता है, पुनरावर्ती दोष को दूर करने के लिए। ये आप लोगों को ध्यान में रखना है। आगे सवाल है आप लोगों से कि बताइए सर्वनाम के भेद कितने होते हैं, सर्वनाम के प्रकार यानी कि भेद कितने होते हैं भाई, कोई भी मुझे बताएगा सर्वनाम के प्रकार कितने होते हैं, कोई बता दीजिएगा मुझे। तो कितने होते हैं, 6 होते हैं, ये ध्यान रखना है। क्या 6 को शुद्ध हिंदी में लिख करके बता सकते हैं मुझे कोई भी स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में? है शुद्ध हिंदी में ऐसे लिखते हैं बेटा, ध्यान रखना। तुम ऐसे लिखते हो ना, ऐसे नहीं, ये संस्कृत का है, ठीक है, ये सही है, ये संस्कृत का गलत है। कौन कौन से होते हैं बेटा? एक होता है पुरुषवाचक सर्वनाम, एक होता है संबंधवाचक सर्वनाम, एक होता है निश्चयवाचक सर्वनाम, एक होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, एक होता है प्रश्नवाचक सर्वनाम, एक होता है निजवाचक सर्वनाम। अब इनको याद करने की ट्रिक्स भी बनाई है हम लोगों ने कि आप लोगों को समस्या ना आए, तो इसके लिए आपको दो शब्द याद रखना होगा, अपना पसीना, अपना पसीना। अब कैसे देखो, पैसे होता है पुरुषवाचक सर्वनाम, स से होता है संबंधवाचक सर्वनाम, न से होता है निश्चयवाचक सर्वनाम, ऐसे होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम, और प से होता है प्रश्नवाचक सर्वनाम, और न से होता है निजवाचक सर्वनाम। क्योंकि बार बार एक एग्जाम पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सा सर्वनाम का भेद नहीं है, और वहां पे ऑप्शन में आता है गुणवाचक सर्वनाम। अरे गुणवाचक सर्वनाम नहीं होता, विशेषण होता है। तो यहाँ पे ग कहीं आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। तो इसलिए हम लोगों ने ट्रिक्स बनाई है, अपना पसीना। तो पुरुषवाचक, संबंधवाचक, निश्चय, अनिश्चय, प्रश्न और निज। आई बात समझ में? तो सर्वनाम होता है 6 प्रकार का, ठीक है। अब इससे पहले सर्वनाम के प्रकार तो हम लोग बाद में पढ़ेंगे, उससे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछ लेता हूं, बताओ आंसर मुझे कि सर्वनाम शब्दों की संख्या कितनी होती है? सर्वनाम शब्दों की संख्या कितनी होती है? कितनी होती है? यानी कि प्रकार तो हमें पता चल गया कि कितने होते हैं, अब आपसे पूछा गया कि शब्दों की संख्या कितनी होती है। प्रकार तो 6 होते हैं, भेद तो 6 होते हैं भाई, लेकिन शब्दों की संख्या कितनी होती है बता सकते हैं? तो ध्यान रखना कितनी होती है, 11। कौन कौन से? मैं, मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। याद हो गया? देखो जहां मैं क्रॉस कर रहा हूं उसे एक श्वास से बोलना है, मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। अब तू को तुम बोलते हैं, ध्यान रखना, ये भी ध्यान रखना है। तो कैसे याद रखेंगे? सर्वनाम शब्दों की संख्या 11 होती है, सर्वनाम प्रकार 6 होते हैं, अपना पसीना प्रकार हो गए, और शब्दों की संख्या 11 होती है। मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। ऐसे याद रखना है, मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या, याद हो जाएगा। अब ये जो 6 प्रकार थे ना हमारे, इनमें इन सभी को डिवाइड करना है हम लोग, कौन कौन से शब्द किस किस प्रकार में आते हैं, किस किस भेद में आते हैं, ठीक है। अब तो पहला प्रकार है हमारा कौन सा? पुरुषवाचक सर्वनाम। कौन सा है? पुरुषवाचक सर्वनाम। एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, ध्यान से समझना इसको। तो पुरुषवाचक सर्वनाम होता क्या है, किसे कहते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम? तो संज्ञा के स्थान पर, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाला सर्वनाम। सेम परिभाषा जो सर्वनाम की है वही परिभाषा पुरुषवाचक सर्वनाम की है।
जैसे उसके बाद पढ़ेंगे हम लोग जैसे, लेकिन पहले पढ़ेंगे हम जो पुरुषवाचक सर्वनाम जो होता है वह तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है। ये आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। कौन कौन से होते हैं बेटा वो भी आप लोगों को पता होगा। नंबर एक आता है उत्तम, ध्यान से समझना, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण बता रहा हूं, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। नंबर दो होता है मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। और नंबर तीन होता है अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। ठीक है, अब आप लोगों से पूछ लिया जाए कि अन्य क्या होता है, मध्यम क्या होता है और अन्य उत्तम क्या होता है, तो ध्यान रखना कहने वाला, कहने वाला यानी कि मैं कह सकता हूं वक्ता, जो कहने वाला होता है वह होता है उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। और जो सुनने वाला होता है, सुनने वाला यानी कि मैं कह सकता हूं श्रोता, वह क्या होता है? वह होता है मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। और जिसके बारे में कहा जाए, जिसके बारे में कहा जाए वह क्या होता है? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। जैसे मैं कह रहा हूं तो मैं वक्ता हो गया, मैं हो गया उत्तम। आप सुन रहे हैं, सुनने वाले हैं, आप हो गए मध्यम। और किसी के नाम में मैं बोल दूं, किसी के बारे में कह रहा हूं कि राम रो रहा है, सोहन रो रहा है, वो लड़ रहे हैं, तो वो सारे क्या हो गए? अन्य में आ गए। एक बात और ध्यान रखना, अन्य का ही दूसरा नाम है प्रथम, इसे प्रथमवाचक सर्वनाम भी कहा जाता है। ठीक है, अब इसमें और कौन कौन से शब्द आते हैं, सर्वनाम शब्द आते हैं, इसमें आते हैं, एक तो मैं आता है और एक अम आता है। अब मैं से जितने भी रूप बनते हैं ना, मेरा, मेरी, मेरे लिए, मुझसे, मुझको आदि। वैसे ही हमारा, हमारी, हमारे लिए, ऐसे ये सारे के सारे किस में आते हैं? उत्तम पुरुष में आते हैं। मध्यम में कौन कौन सा आता है? एक आता है तू, एक आता है आप। तू यानी हम कहते हैं तुम, वही बात है, आपका, आपकी, आपके लिए, या तुम्हारा, तुम्हारी, तुम्हारे लिए। ये सारे के सारे किस में आते हैं प्यारे बच्चों? मध्यम में। अब बच गया क्या? जैसे यह, वह, ये, वे, ये सारे के सारे और चार बच गए जो लगभग लगभग किस में आते हैं? इन्हीं में आते हैं। तो पुरुषवाचक सर्वनाम तीन प्रकार का होता है, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष होता है कहने वाला, जिसके बारे कहने वाला होता है वक्ता जिसे कहते हैं, और मध्यम पुरुष होता है सुनने वाला यानी श्रोता को कहा जाता है। अन्य पुरुष होता है जिसके बारे में कहा जाए।
अब उत्तम पुरुष में कौन कौन से सर्वनाम के शब्द आते हैं? दो आते हैं बेटा। कौन कौन से दो आते हैं? एक तो मैं आता है और एक हम आता है। ऐसे ही तू और आप आता है मध्यम में। यह वह ये वे जिसने जिसको जो भी आता है वो सारे किस में आते हैं? लगभग लगभग अन्य में आते हैं। इनमें यही आते हैं, ध्यान रखना फिक्स है, और बच गए जो उसमें आते हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैं कहूँ, उदाहरण के लिए मैंने कहा, आप मुझे बताना किस में आता है। जैसे राम पढ़ रहा है, कौन सा है? उत्तम है, मध्यम है या अन्य है? अब यहां देखो एक बार, मैं और हम आ रहा है, नहीं आ रहा, तू आप आ रहा है, नहीं आ रहा। तो इसकी ट्रिक्स ध्यान रखना, इसकी ट्रिक्स बता देता हूं। किसी का भी नाम वाक्य में किसी का भी नाम आ जाता है तो वह किस में आता है? अन्य पुरुष में आता है। तो ये क्या हो गया हमारा? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। ठीक है, मैं बोलूं मैं पढ़ा रहा हूं, अब बताओ मैं किस में आता है? मैं और हम उत्तम में, तो उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। वह बैटिंग का इंतजार कर रहा है, तो वह किस में आता है? अन्य में। या मैं कह दूं तुम पढ़ रहे हो, तुम पढ़ रहे हो, बोलो इजी हो गया ना। तो समझ लेते हो ना, तो सारे के सारे सब कुछ इजी हो जाता है लाइफ में, और समझ में नहीं आता है फिर दिक्कत दिक्कत आती है। जैसे मैं कहूँ उसने टेढ़ी चाल चली, उसने टेढ़ी चाल चली। अब ये बताओ किस में आता है? उसने। तो ध्यान रखना, मैं यहां बता देता हूं, वह को कहा जाता है उस, यह को कहा जाता है इस। कर्ता का कारक चिन्ह ने जोड़ देते हैं तो उसने इसने हो जाता है। तो उस वह तो किस में आता है? अन्य पुरुष में। एक बात और ध्यान रखना, वह का प्रयोग दूर की वस्तु के लिए किया जाता है, दूर की वस्तु के लिए प्रयोग किया जाता है। और यह का प्रयोग जो किया जाता है वो नजदीक यानी कि पास की वस्तु के लिए किया जाता है, पास की वस्तु के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखना है आप लोगों को। बोलो समझ में आया या नहीं आया? यस या नो में जल्दी से मुझे आंसर दीजिए आप लोग। वेरी गुड, ठीक है। हाँ, नंबर 2 आता है हमारा संबंधवाचक सर्वनाम। कौन सा आता है? संबंधवाचक सर्वनाम। संबंधवाचक सर्वनाम। तो क्या कहेंगे परिभाषा? जिन वाक्यों में, ध्यान सुनना, जिन वाक्यों जिन वाक्यों में एक सर्वनाम, जिन वाक्यों में एक सर्वनाम दूसरे सर्वनाम के साथ, दूसरे सर्वनाम के साथ अपना संबंध जोड़े या बताए बताए बताए, वहां संबंधवाचक सर्वनाम होता है, संबंधवाचक सर्वनाम होता है। यानी कि जिन वाक्यों में एक सर्वनाम दूसरे सर्वनाम के साथ अपना क्या जोड़े, संबंध जोड़े। जैसे कौन कौन शब्द आते हैं इसमें, आते हैं दो ही शब्द आते हैं, जो और सो। वैसे कोई से भी आ सकते हैं, लेकिन एक पूछ लिया जाए कि सर्वनाम शब्दों की संख्या 11 होती है, जिसमें से सर्वनाम शब्द संबंधवाचक में कौन कौन से आते हैं, तो जो और सो। यदि उदाहरण के लिए हम लोग बात करें तो कोई सा भी जोड़ सकते हैं वैसे, जैसे जो जागत है सो पावत है, जो जागत है सो पावत है, तो जो सो आ गया। तो मैंने कहा जिन वाक्यों में एक सर्वनाम दूसरे सर्वनाम के साथ अपना संबंध जोड़े, भाई जो जागेगा तो वही तो पाएगा। अब आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में एक आंसर दो, दो वाक्य हैं, जो जागत है और दूसरा है सो पावत है, तो मुख्य वाक्य कौन सा हो गया? मुख्य वाक्य, गौण वाक्य, दो वाक्य हो गए यहाँ पे, तो मुख्य प्रधान वाक्य कौन सा है, जो जागत है या सो पावत है? कमेंट बॉक्स में आंसर देना है मुझे, ध्यान रखना, ठीक है। आगे जैसे और उदाहरण की बात करें, जैसे मैं कहूँ यह वही लड़का है, यह वही लड़का है जो कल तुम्हें देखकर भाग गया था। देखो यहाँ पे यह और जो का संबंध हो रहा है, तो एक वाक्य में दो सर्वनाम हो या एक सर्वनाम दूसरे सर्वनाम के साथ अपना संबंध बताता है, वहां पर हमारा कौन सा होता है? जैसी करनी वैसी भरनी, जिसकी लाठी उसकी बैंच, जो करेगा वो भरेगा, कोई सा भी बोल दो, समझ में आ रहा है ना? तो ऐसे आप लोग बना सकते हैं। नंबर तीसरा है हमारा निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक सर्वनाम तो क्या होता है? जिन सर्वनाम शब्दों की सहायता से निश्चित संज्ञा का बोध हो। पढ़ क्या रहे हैं? सर्वनाम। तो ऐसा सर्वनाम शब्द जिसकी सहायता से निश्चित संज्ञा का बोध हो। किसका बोध हो? निश्चित संज्ञा का बोध हो। जिन सर्वनाम शब्दों के द्वारा निश्चित संज्ञा का निश्चित संज्ञा का क्या हो जाए, बोध हो जाए। निश्चित संज्ञा का क्या हो जाए, बोध हो जाए। कौन कौन से आते हैं इसमें शब्द? जैसे यह है, वह। उदाहरण की मैं बात करूं, जैसे मैं कहूं यह मेरा बैग है, निश्चित है कि यह जो बैग है यह किसका है, मेरा है। जैसे मान लो ये कहूं यह मेरा पेन है, यह लड़का राम का है, निश्चित हो रहा है भाई यह पेन मेरा है, निश्चित हो रहा है। मैं कह दूं वह दुकान राम की है, वह दुकान राम की है, तो कहने का मतलब क्या हो गया कि फिक्स हो रहा है, कि निश्चित हो गया कि वह दुकान किसकी है, राम की है। लेकिन यहाँ पे एक चीज और हमें यहाँ टकराएगी, क्या, जब हम लोग विशेषण पढ़ेंगे, एक सर्वनाम विशेषण आता है, वहां हम लोग चर्चा करेंगे निश्चयवाचक सर्वनाम की। ध्यान रखना कि संज्ञा से पहले कोई सर्वनाम आता है तो वह सर्वनाम विशेषण कहलाता है, ये ध्यान रखना है आप लोगों को। ये चीज़ें मैं वहाँ पे भी एक बार वापस समझाऊंगा आप लोगों को, ठीक है। हाँ, यह ऐसे ध्यान रखना है इसको। निश्चित संज्ञा का जहाँ बोध होता है वहाँ निश्चयवाचक सर्वनाम होता है। यह है वह है, जैसे यह मेरा पेन है, वह मेरी गाय है। हाँ, इसको हम यह कह सकते हैं कि वह मेरी दुकान है, वह मेरी दुकान है, ऐसे कह सकते हैं। लेकिन ऐसे हम लोग लिखेंगे तो फिर सार्वनामिक में चले जाएंगे, इसलिए मैंने गोला किया है और ये वाक्य वहाँ पढ़ेंगे हम लोग, कहाँ, सार्वनामिक विशेषण में। ध्यान रखना इसको मैं बता दूंगा, याद रहेगा मुझे, ठीक है। आगे आता है निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चय हो गया, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम यानी कि अभी तो हमें निश्चित संज्ञा का यहाँ बोध हो रहा था, यानी कि जिन सर्वनाम शब्दों के द्वारा निश्चित संज्ञा का बोध होता है। लेकिन अनिश्चय में क्या होगा, अनिश्चित यानी कि निश्चित संज्ञा का बोध नहीं होगा। जैसे जिन सर्वनाम शब्दों के द्वारा निश्चित संज्ञा का बोध न हो, जिन सर्वनाम शब्दों के द्वारा निश्चित संज्ञा का बोध न हो, वहां कौन सा सर्वनाम होता है भाई, वहां होता है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जैसे कौन कौन से आते हैं, कोई और कुछ, कोई और कुछ। जैसे उदाहरण के लिए, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूं, मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? सर ऑफिस में, सर ऑफिस में कोई आया है, कोई आया है। बताओ निश्चित हो रहा है क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ? क्या लाया हूँ पता नहीं क्या लाया हूँ, कुछ तो कुछ लाया हूँ। कोई आया है, कौन आया है, कोई फिक्स नहीं है, ठीक है। हाँ आगे देखिए नंबर 5, इजी है बिल्कुल, प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम इन किसका बोध कराए? जिन सर्वनाम शब्दों के द्वारा किसका बोध हो? प्रश्न का बोध हो। और प्रश्न जहां पूछा जाएगा वहां पे क्वेश्चन मार्क होगा। और यहाँ पे हम लोग बात करें जैसे कौन कौन से सर्वनाम शब्द आते हैं, कौन और क्या, कौन और क्या। जैसे तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम यहाँ क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, क्वेश्चन मार्क। ध्यान रखना प्रश्नवाचक चिन्ह आएगा। तुम्हें किस चीज की तलाश है, तुम्हें किस चीज की तलाश है, किस चीज की तलाश है? नॉर्थ कैंपस में एक अच्छे कॉलेज की तलाश है, ठीक है। वहां कौन खड़ा है, या वहां कौन आया था, या कल कौन आया था, या वहां कौन आया है, ऐसे कुछ भी आप लोग बना सकते हैं, ठीक है। इसको पढ़ना है इन उदाहरणों को और इनको समझना अच्छे से। अब आता है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है नंबर 6, निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक सर्वनाम। अब आपको पता है निज का अर्थ क्या होता है? स्वयं, खुद, खुद नहीं होता, खुद होता है, खुद, ठीक है। हाँ, तो जिन वाक्यों में कर्ता स्वयं के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग करता है, जिन वाक्यों में, जिन वाक्यों में, जिन वाक्यों में कर्ता, जिन वाक्यों में कर्ता स्वयं के लिए, स्वयं के लिए, स्वयं के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग करता है, प्रयोग करता है, जिन वाक्यों में कर्ता स्वयं के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग करता है वहाँ निजवाचक सर्वनाम होता है, वहाँ निजवाचक सर्वनाम होता है, निजवाचक सर्वनाम होता है। कौन सा शब्द आता है भाई?
आप, एक ही आता है। उदाहरण की बात करूं तो आप कहते हो ना, मैं अपना गृह कार्य स्वयं कर लूंगा, मैं अपना गृह कार्य खुद कर लूंगा या स्वयं कर लूंगा, स्वयं कर लूंगा, कर लूंगा। मैं अपने आप चला जाऊंगा, मैं अपने आप चला जाऊंगा। जैसे हमें अपने कर्तव्यों का पालन करना चाहिए। बोलो समझ में आया नहीं आया? अपना, खुद, स्वयं जहां आ जाता है वहां निजवाचक सर्वनाम होता है। ठीक है बेटा, तो सर्वनाम उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। ठीक है, तो एक बार वापस रिपीट कर देता हूँ। देखो, सर्वनाम दो शब्दों के योग से बना है, एक सर्व है, एक दूसरा नाम है। सर्व का अर्थ सभी होता है, नाम का नाम होता है और शाब्दिक होता है सभी का नाम। परिभाषा होती है संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहा जाता है। जैसे राजेंद्र पढ़ा रहा है तो मैं पढ़ा रहा हूँ, तो संज्ञा के स्थान प्रयुक्त हो रहा है। अब किसी वाक्य में सर्वनाम शब्दों का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो पुनरावर्ती दोष को दूर करने के लिए, पुनरावर्ती से बचने के लिए, या कोई भी किसी भी वाक्य में संज्ञा शब्द बार बार न आए, इसलिए सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण के लिए मैंने यहाँ बता दिया था। अब सर्वनाम के प्रकार 6 होते हैं। अपना, पसीना याद रखना है, पुरुषवाचक, संबंधवाचक, निश्चय, अनिश्चय और प्रश्न और निजवाचक सर्वनाम। फिर मैंने कहा सर्वनाम शब्दों की संख्या कितनी होती है? 6 होती है। मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, कौन, क्या। ये भी ध्यान आपको रखना होगा। और यहाँ पे ध्यान रखना है आप लोगों को, सबसे महत्वपूर्ण होता है कि यह को इस बोलते हैं और वह को उस बोलते हैं। एक बात और ध्यान रखना, वह का प्रयोग दूर की वस्तु के लिए किया जाता है और यह का प्रयोग नज़दीक यानी कि पास की वस्तु के लिए किया जाता है। ये भी ध्यान आपको रखना होगा। फिर मैंने बताया पुरुषवाचक सर्वनाम क्या होता है, संज्ञा के स्थान प्रयुक्त होने वाले शब्दों को यह 3 प्रकार का होता है, उत्तम, मध्यम और अन्य। कर्ता यानी कि वक्ता होता है, कहने वाला होता है उत्तम, सुनने वाला जिसके बारे में कहा जाए अन्य होता है। किसी व्यक्ति का नाम आ जाए, जैसे मैं कहूँ राम और श्याम लड़ रहे हैं, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। राम सो रहा है, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। रोहन पढ़ाई कर रहा है, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। मैं बैटिंग कर रहा हूँ तो मैं किस में आता है? उत्तम में। हम सो रहे हैं, उत्तम में। तुम खेल रहे हो, मध्यम में। आप खेल रहे हो, मध्यम में। इस प्रकार से। फिर आता है हमारा क्या, संबंधवाचक, जिन वाक्यों में एक कर्ता, जिन वाक्यों में एक सर्वनाम दूसरे सर्वनाम के साथ अपना संबंध रिलेशन बताया। भाई रिलेशन में कौन आता है? जो और सो, जो जागत है सो बावत है, जैसी करनी वैसी भरनी, जो करेगा वो भरेगा, जिसकी लाठी उसकी भैंस, यह वही लड़का है जो तुम्हें कल देखने आया था या देखकर भाग गया था, इस प्रकार से। तो यहाँ ध्यान रखना, देखो जैसी करनी वैसी, जैसा वैसी, जिसकी उसकी, आ रहा है ना, आ नहीं रहा है क्या? जिसकी उसकी, जैसा वैसा, आ रहा है नहीं आ रहा, इस प्रकार से एक जैसे शब्द आएंगे, जो सो, इस प्रकार से, ठीक है। और यह है और जो का संबंध हो रहा है यहाँ पे। निश्चयवाचक निश्चित संज्ञा का बोध होता है, यह मेरा बैग है, यह मेरा पेन है, यह मेरी दुकान है। लेकिन इसको थोड़ा ध्यान रखना, हम लोग सर्वनाम में पढ़ेंगे। प्रश्नवाचक प्रश्न का बोध होता है, कौन क्या आता है, और प्रश्नवाचक चिन्ह भी आएगा। निजवाचक जिन वाक्यों में कर्ता स्वयं के लिए जिस सर्वनाम का प्रयोग करता है वहां पर निजवाचक सर्वनाम होता है, वहां पे एक ही आता है आप। अब मैंने बताया था आप लोगों को एक सामान्य एक जनरल कोड बताया था कि आपका डोमेन सब्जेक्ट कोई भी हो, चाहे मैथ्स हो, साइंस हो, कॉमर्स हो, आर्ट्स हो, इस कोड का प्रयोग करोगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त होगा। क्योंकि ये हम लोग अभी इसलिए शुरुआत किया है, क्यों किया है कि आपकी 12th की तैयारी के साथ साथ CUET की तैयारी धुआंधार तरीके से कराएं। भाई अब की बार आप लोगों को नॉर्थ कैंपस में एक अच्छा कॉलेज दिलवाना है हम लोगों को, जिससे आपका लक्ष्य उद्देश्य पूरा हो। और ये कोड यूज करना है केवल महापैक में, आप किसी कहीं पर भी कर सकते हो, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा। लेकिन यदि आप लोग महापैक में करते हैं तो बेटा वैलिडिटी जो महापैक की होती है वो एग्जाम तक होती है, जब तक आपका CUET का एग्जाम नहीं होगा। प्लस में आप लोगों को पता है बहुत सारी आपको फिजिकल बुक्स जो भी आप लोग पढ़ते हो सभी बुक्स आपके घर पहुंचाई जाती हैं, ठीक है। अब कैसे प्राप्त करते हैं कैसे नहीं, एक बार मैं आपको समझा देता हूं। लेकिन ये कोड है ना, आप कहीं पे भी डोमेन सब्जेक्ट आपका मैथ हो, साइंस हो, सभी जगह लगा सकते हो। कैसे, एक बार मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है। हाँ, जैसे ऐसे गूगल ओपन कर लोगे तो गूगल ओपन करने के बाद में यहाँ लिखोगे आप लोग अड्डा 24/7, ठीक है। अड्डा 24/7 जैसे टाइप करोगे, इंडिया लार्जेस्ट पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद हमें जाना कहाँ, ऑल कोर्सेज में। वो जब तक घूमता रहेगा तब तक कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। ऑल कोर्सेज, ठीक है। या आप लोग ऐसे ना करो ना तो अड्डा 24/7 ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां से भी आप लोग परचेज कर सकते हैं। अंडरग्रेड एंट्रेंस एग्जाम में चले जाओ, CUET में चले जाओ, उसके बाद जाना महापैक में। इन कोर्सेज की जितने भी कोर्सेज दिख रहे हैं इन सभी की एक फिक्स वैलिडिटी होती है, 3 महीने, 2 महीने, 4 महीने, लेकिन इसकी कोई वैलिडिटी नहीं होती जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा तब तक ये आपके पास रहेगा, ठीक है। अब आपका मान लो ह्यूमैनिटीज है या कॉमर्स है, कहीं पे भी कुछ भी है, व्यू ऑल कर लेना, सारे डोमेन आपके सामने होंगे। जहां पर भी जाना चाहो, साइंस है तो साइंस में चले जाओ, जीटी लैंग्वेज लेना है चलो ठीक है जीटी लैंग्वेज में चले जाओ, कहीं पे भी कोड यूज कर सकते हो। सामान्य कोड है एकमात्र Y551, चाहे कैपिटल स्मॉल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो देख लो ये कोड, ये जो बैच था ये कितने का था, 9999 रुपये का था। तो अब डिस्काउंट होने के बाद में कितने का हो गया ये बेटा, हाँ 1699 डिस्काउंट प्राप्त होने के बाद में यह कोर्स आप लोगों का हो गया है 8299 रुपये का। अब इसलिए कहता हूँ बेटा कहीं पर भी आप लोग इस कोड का प्रयोग करते हैं तो आप लोग को मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो ये आप लोग दिख रहा है आप लोगों को, उम्मीद है मुझे। कोड क्या था, Y551, इस कोड का प्रयोग करिए और मैक्सिमम डिस्काउंट प्राप्त करें। और यह कोर्स आपका एग्जाम तक रहेगा। 12th month लिखा हुआ है तो 12th month आपका आराम से एग्जाम हो जाएगा, क्योंकि आप लोग जैसे क्लास 12th की एग्जाम दोगे उसके बाद प्रिपरेशन करोगे तो 1.5 महीने में क्या उखाड़ लोगे भाई, कुछ भी नहीं कर सकता। फिर आप कहोगे सर मेरे 800 में से 500 नंबर हैं, 600 में से 400 नंबर हैं, क्या मुझे नॉर्थ कैंपस मिल जाएगा? बेटा ऐसे कैसे मिल जाएगा यार, तैयारी करनी पड़ती है, कम से कम अच्छे से तैयारी करो यार। अब की बार 12th के साथ साथ में करो ना CUET की तैयारी। आप लोगों के पास महापैक है ना, इतने कम रुपए में 8000 रुपये में यार आपको एग्जाम तक पढ़ा रहे हैं, प्रत्येक सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, तो फिर तो करो ना यार। तो सर्वनाम कैसे समझ में आया मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में, यस या नो में आंसर देना। ओके प्यारे बच्चों, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you so much.